आज के क्लास में हम दो बहुत ही महत्वपुन फॉर्मूले को प्रूब करने जाड़ है ठीकोनोमेट्री का आई क्या है सर सबसे पहला होगा एक साइन ए प्लस बी इंटू साइन ए मैनस बी और एक होगा आपका कॉस ए प्लस बी इंटु कॉस ए मैनस बी मैं जरा ध्यान से देखो दोनों फॉर्मुला बहुत ही ज्यादा पॉपुलर फॉर्मूला है बहुत ही ज्यादा यूज़फूल है साइन ए प्लस बी इंटू साइन ए मैनस बी है अब देखो, sin a plus b का फर्मूला तुम लोग को पता है sin a into cos b plus cos a into sin b अब फिर sin a minus b का फर्मूला क्या हो जाएगा sin a into cos b minus cos a into sin b होगा, अब देखो same same चीज है, जो यहाँ है वही यहाँ है जो यहाँ है, वही यहाँ है अब देखो से, a plus b into a minus b, क्या होता है a square minus b square तो इसका square minus इसका square हो जाएगा sin a into cos b इसका square minus cos a into sin b इसका square यह आपका हो जाएगा, sin square a into cos square b घटाओ, cos square a into sin square b चलो भाई अब यहाँ sin square a cos square b को क्या लिख सकते है 1 minus sin square b minus cos square a को क्या लिख सकते है 1 minus sin square a into sin square b हो बेशर अब चलो यह आपका sin square a गुना 1 क्या होता है? sin square a होता है minus sin square a into sin square b घटाओ sin square b इससे गुना हो जाएगा यह तो sin square b हो गया minus minus क्या? plus plus sin square a into sin square b अब देखो तो भाई sin square a into sin square b यहाँ minus में है और sin square a into sin square b यहाँ क्या है? plus में है तो यह दोनों तो cancel हो जाएगा यह आपका cancel हो गया यहाँ बचा क्या? sin square a minus sin square b यह आपका formula आ गया sin a plus b into sin a minus b तो देखिए तो यह आप काफी अच्छे से याद रख लेंगे sin a plus b into sin a minus b यह बड़ाबर क्या होता है? sin square a minus sin square b तो यह आपका बहुत ही important formula आ गया अब चलिए सर अब हमको cos a plus b into cos a minus b का formula प्रूब करना है तो cos a plus b का लिख दो भाई क्या लिख होगे? cos a into cos b minus sin a into sin b लिखेंगे? अब देखो cos a minus b का क्या हो जाएगा? cos a into cos b अब प्लस sin a into sin b होगा ना? अब देखो तो जो यहाँ है सर वही तो यहाँ है जो यहाँ है सर वही यहाँ है यानि a minus b into a plus b के फोर्म में है तो a minus b into a plus b a square minus क्या होता है? b square तो चलो भाई cos a into cos b का square minus असर इसका square कर दिये पूरे पढ़ना square हो जाएगा cos square a into cos square b फिर इसका square करेंगे तो sin square a into sin square b होगा क्या? अब देखो cos square a हो गया into cos square b को लिख शकते हैं 1 minus sin square b अटाओ और इसको cos में change कर दो 1 minus cos square a into sin square b हम आपको वो formula ला करके दिखाएंगे जो formula most popular है जो लगातार use होता है सवाल में तो cos square a गुना 1 cos square a minus cos square a into sin square b हो जाएगा फिर minus 1 into sin square b क्या होता है sin square b sin square b minus minus क्या हो जाएगा plus cos square a into sin square b अब जराद देखो तो भाई cos square a into sin square b है plus में और यहाँ cos square a into sin square b क्या है minus में तो यह और यह तो cancel हो जाएगा क्या आ गया cos square a minus sin square b तो आपका formula हम यह जगा तो नीजे आपको दिखेगा नहीं पॉपर यह लिखे देता हूं और इन्टु ऐ मैनस भी यह formula क्या हो जाएगा कॉस स्क्वाइर ए मैनस साई्न स्कॵाइर भी यह आपका formula हो गया ले प्न्टु कॉस ऐ मैनस भी तो आप पहले यहां से इस तरह से उतारते हुए यहां तक आईए उसके फिर यहां से आप यहां से लेगे cos a plus b into cos a minus b क्या बोलेंगे cos square a minus sin square b और sin a plus b into sin a minus b क्या बोलेंगे sin square a minus sin square b तो बड़ा ही इंपोर्टेंट फर्मूला है तो प्लीज वीडियो पाउस कीजिए और इसको नोट कर लीजिए